गुड आफ्टरनून बच्चों, अभी मैं हिंदी Sanchita पुस्तक से पाठ तीन सच्चाई पढ़ाने जा रही हूँ। इस पाठ में गोपाल कृष्ण गोखले के बाल्यकाल में घटित एक रोचक घटना का वर्णन है। गोखले जी हमारे देश के महान नेता थे और वे सदा सत्य बोलते थे। बच्चों, अभी मैं पाठ का पठन करूँगी और उसके बाद उसका अर्थ समझाती जाऊँगी। एक दिन गुरुजी कक्षा में गणित पढ़ा रहे थे। उन्होंने कुछ सवाल बच्चों को हल करने के लिए दिए। सभी बच्चे सवालों को हल करने में जुट गए। उन्हीं बच्चों में एक बालक बहुत होशियार था। उसका नाम गोपाल था। उसने बहुत ही थोड़े समय में सभी सवालों को हल कर लिया और खड़े होकर बोला, गुरुजी, मैंने सभी सवाल हल कर लिए हैं। जब गुरुजी ने गोपाल की पुस्तिका जांची तो वे चकित रह गए। उसके सभी सवाल सही थे। यह देखकर गुरुजी बहुत खुश हुए। उन्होंने गोपाल की पीठ थपथपाते हुए उसकी बहुत प्रशंसा की। फिर उन्होंने सभी बच्चों को कुछ सवाल घर से हल करके लाने के लिए दिए और बोले, बच्चों, यह आज का गृह कार्य है। इन सवालों को तुम्हें स्वयं हल करना है। यह सुनकर सब बच्चे खुशी खुशी घर चले गए। बच्चों, अभी मैं इनका अर्थ समझा रही हूँ। एक दिन गुरुजी अर्थात अध्यापक क्लास में मैथ्स सब्जेक्ट पढ़ा रहे थे। वे कुछ सवाल बच्चों को हल करने के लिए देते हैं। क्लास के सभी बच्चे उन सवालों को हल करने में लग जाते हैं। उन्हीं बच्चों में एक बच्चा बहुत होशियार था, बहुत बुद्धिमान था। उसका नाम गोपाल था। वह बहुत ही कम समय में सभी सवालों को हल कर लेता है और खड़े होकर कहता है, गुरुजी, मैंने सभी सवाल हल कर लिए हैं। अध्यापक जब गोपाल की उत्तर पुस्तिका जांचते हैं तो वे हैरान हो जाते हैं, क्योंकि उसके सभी सवाल सही थे। यह सब देखकर गुरुजी बहुत खुश होते हैं, बहुत प्रसन्न होते हैं और वे गोपाल की पीठ थपथपाते हुए उसकी बहुत तारीफ़ करते हैं।
उसके बाद गुरुजी सभी बच्चों को कुछ सवाल घर से हल करके लाने के लिए देते हैं और बोलते हैं, बच्चों, यह आज का गृह कार्य है। गृह कार्य मतलब घर के लिए दिया गया कार्य। इन सवालों को तुम खुद हल कर लेना, किसी की सहायता मत लेना। यह सुनकर सब बच्चे खुशी खुशी घर की ओर चल देते हैं। गोपाल घर आकर सवालों को हल करने लगा। माँ ने गोपाल से कहा, बेटा, पहले खाना खा लो। गोपाल ने कहा, नहीं माँ, पहले यह सवाल हल कर लूँ। माँ ने फिर गोपाल को प्यार से समझाते हुए कहा, बेटा, पहले खाना खा लो, सवाल बाद में हल कर लेना। माँ, बस एक ही सवाल रह गया है, बाकी तो मैंने सभी सवाल हल कर लिए हैं, परंतु यह सवाल मेरी समझ में नहीं आ रहा है। गोपाल बोला, यह कहकर वह फिर सवाल हल करने लगा। गोपाल ने बहुत माथापच्ची की, परंतु सवाल उसकी समझ में नहीं आया। तभी उसका एक मित्र वहाँ आया। गोपाल ने मित्र की सहायता से वह सवाल हल कर लिया। अगले दिन जब गुरुजी ने सभी बच्चों की पुस्तिकाएँ जांची तो केवल गोपाल के ही सभी उत्तर सही थे। उन्होंने गोपाल को शाबाशी देते हुए कहा, बेटा गोपाल, मुझे तुम पर गर्व है। पूरी कक्षा में केवल तुम्हारे जवाब ही सही है। फिर उन्होंने जेब में से एक कलम निकाली और गोपाल को देते हुए कहा, बेटा, मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ और यह कलम तुम्हें पुरस्कार स्वरूप देता हूँ। बच्चों, अभी मैं अर्थ समझाऊँगी। गोपाल घर पहुंचकर उन सवालों को हल करने में लग जाता है। यह सब देखकर गोपाल की माँ उससे कहती है, बेटा, पहले खाना खा लो। तब गोपाल कहता है, नहीं माँ, पहले यह सवाल मैं हल कर लूँ। माँ फिर गोपाल को प्यार से समझाती है और कहती है, बेटा, पहले खाना खा लो, उसके बाद यह सवाल हल कर लेना।
तब गोपाल कहता है, माँ, बस एक ही सवाल रह गया है, बाकी तो मैंने सभी सवाल हल कर लिए हैं, लेकिन एक सवाल मेरी समझ में नहीं आ रहा है। फिर वह सवाल को हल करने लगता है। गोपाल बहुत माथापच्ची करता है, अर्थात बहुत सोचता विचारता है, लेकिन सवाल उसकी समझ में नहीं आता है। तभी उसका एक मित्र वहाँ आता है और उस मित्र की सहायता से गोपाल उस सवाल को हल कर लेता है। दूसरे दिन जब गुरुजी सभी बच्चों की पुस्तिकाएँ जांचते हैं तो केवल गोपाल के सभी उत्तर सही पाते हैं। वे गोपाल को शाबाशी देते हुए कहते हैं, बेटा गोपाल, मुझे तुम पर गर्व है, अभिमान है। पूरी कक्षा में केवल तुम्हारे जवाब ही सही है। फिर गुरुजी अपनी जेब में हाथ डालते हैं और जेब से एक कलम निकालते हैं और गोपाल को देते हुए कहते हैं, बेटा, मैं तुमसे बहुत खुश हूँ और यह कलम तुम्हें इनाम के रूप में देता हूँ। समझ गए बच्चों? आगे के वीडियो में मैं पूरी घटना बताऊंगी। धन्यवाद।